नमस्कार, बहुत स्वागत है, देख रहे हैं jyotish zara hatke। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. आज का विषय है कि वो तीन राशियां जो सबसे ज्यादा निष्ठुर होती हैं, जिन्हें हम कह सकते हैं कि जिनके अंदर इमोशन का अभाव है। इनके सामने आप रो डालिए, ये समझेंगे कि आप मगरमच्छी आंसू रो रहे हैं, क्योंकि ये राशि वाले ऐसे ही रोते हैं। तीन सबसे निष्ठुर राशियां हम बता रहे हैं जिनसे मोहब्बत करना, जिनके करीब जाना घाटे का सौदा है, जिनके करीब जाकर आप जीवन पर्यंत रोते हैं। ये तीन राशियां क्यों हैं निष्ठुर, इनके इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण क्या है, और इन तीन राशि वालों को हम वरीयता क्रम में बताने जा रहे हैं। आपको बस समझना भर है। मेरा उद्देश्य एक ही है कि हम आपको आगाह करके, आपको हम समझा करके, आगाह करके रक्षा कर लें आपकी, मतलब आप, आप परेशान ना हो, ये हम आपको बताने जा रहे हैं। और इसका कोई इलाज थोड़ी ना है, तो जानकारी है, तो जानकारी ही बचाव है। इन तीन राशि वालों के लिए मेरा उद्देश्य आगाह करना है और आपको संभालना है। आप संभल जाइए। अगर आपके जीवन में इन तीन राशि वाले लोगों का आना हुआ है, भले ही ये पुरुष अथवा महिला के रूप में हो, पति अथवा पत्नी के रूप में हो, पुत्र अथवा पुत्री के रूप में हो, पिता अथवा माता के रूप में हो, मौसा अथवा मौसी के रूप में हो, चाचा अथवा चाची के रूप में हो, प्रेमी अथवा प्रेमिका के रूप में हो, ये रूप कोई भी हो, निष्ठुरता इनके अंदर रहेगी। आपका रोना, आपका बिलखना, आपका इनके समक्ष गिड़गिड़ाना इनके कान पर जू नहीं रेंगेगा, क्योंकि ये सोचेंगे कि आप बहाना बना रहे हैं और आप सच्चाई में रोएंगे, क्योंकि ये बहाना बनाकर ही रोते हैं। तो भैया बाबू, वो राशि है नंबर एक पर जो सबसे निष्ठुर राशि होती है, वो राशि है कुंभ राशि। हमें टारगेट मत करिए, आप देखिए, देखिए आप अपने जीवन में उठा करके कुंभ राशि वालों को, ये इमोशन लेस होते हैं। अगर आपकी राशि कुंभ है तो आप मेरी बात नहीं मानेंगे। आपके जीवन में कोई कुंभ राशि वाला है तो आप मेरी बात जरूर मानेंगे। मुझे मालूम है, कारण है कनवा रहे कोच जाए, चोर क्यों कहेगा कि हाँ वो चोर है? आप क्यों मानेंगे? आप मत मानिए, मुझे आपको मनाना भी नहीं है। मुझे तो बाकी लोगों को समझाना है कि अगर आपके जीवन में इस राशि का कोई है तो आप बहुत उम्मीद मत करिएगा, अपने आप में मस्त हो जाइए, क्योंकि आपके रोने का उन पर असर नहीं पड़ रहा है। दिन भर आप फोन का वेट कर रहे हैं, सामने वाला या वाली कुंभ राशि का है अगर, तो इस इंतजार का कोई अंत नहीं होगा और फोन मैसेज नहीं आएगा। उनके पास एक्सक्यूजेस होंगे, वो बहाना बना देंगे, वो कह देंगे कि अरे हमें लगा कि आप व्यस्त होंगे, आप तो खुद ही इतने व्यस्त हैं, अरे आप खाली थे तो आप खुद ही फोन कर लिए होते। मतलब वो अपनी गलती एक्सेप्ट ही नहीं करते। कुंभ राशि का इट्स ऑल अबाउट कुंभ राशि वाले, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स, बॉक्स में देख लीजिएगा। माने ना माने आप, हमें क्या लेना देना है, हम तो परिणाम जानते हैं। बाकी हमारे मित्र जो अन्य राशि वाले हैं वो एक्सेप्ट कर लेंगे। बात करते हैं सबसे निष्ठुर राशि नंबर दो, मिथुन राशि। ये भी मगरमच्छी आंसू रोते हैं, ये तो महास्वार्थी भी होते हैं, सेल्फिश। इनका गर्ज है, गधा बाप है, गर्ज निकल गया, बाप गधा है। <laughs> अब इससे अधिक कुछ नहीं कहेंगे। विद ड्यू रिस्पेक्ट, जो है वो है, प्रकृति ने दिया है। प्रकृति यहां पर सांप बनाई है, प्रकृति ने बनाया सांप, दस डसेगा सांप, मरेगा कोई। प्रकृति ने बंदूक बनवाया है, एक साथ सौ लोग मर जाते हैं। प्रकृति ने मिथुन राशि वालों को बनाया है, प्रकृति ने कुंभ वालों को बनाया है, बहुतों को रुलाएंगे, आंसू का कर्ज उतरेगा। ये प्रकृति की व्यवस्था है। मुझे आप पर तरस आता है, मुझे आप पर गुस्सा नहीं आ सकता। मैं जानकार हूं, मुझे जानकारी है इस विषय की, इसलिए मुझे सिर्फ आप पर तरस आता है कि आप मिथुन राशि के हैं। मुझे कोई आपसे दुख नहीं है, मुझे आपसे कोई मलाल नहीं है कि आप कुंभ राशि की हैं। आप कुंभ राशि की हैं, मुझे आपसे कोई दुख और मलाल नहीं है। तो क्या हुआ, पूरे दिन आपके फोन का वेट किया, आपके मैसेज का वेट किया, तो क्या हुआ? मैं भूल गया था ना कि आप कुंभ राशि की हैं।
आप मिथुन राशि के हैं, याद रखने वाली चीज है, ये विषय याद रखने का है। आपको दुख नहीं होगा, आपको कष्ट नहीं होगा, आप उम्मीद न करिए। महास्वार्थी भाई साहब मिथुन राशि वाले, और अगर नक्षत्र आर्द्रा मिल गया और ये तीसरी राशि जिसका नाम लेने जा रहा हूं, आप लोग शॉक्ड हो जाएंगे, आप लोग को शौक लगेगा कि अच्छा ये भी था, आप सोचे नहीं होंगे। महानिष्ठुर होते हैं, इनसे आप उम्मीद मत करिएगा, आपकी उम्मीद टूट जाएगी। और ये राशि है, कौन सी राशि? निष्ठुरता के नाम पर। गेस करिए आप लोग। तीसरी राशि मेष राशि, इनके अंदर भी निष्ठुरता कूट कूट के भरा होता है। काल पुरुष की पहली राशि अश्विनी नक्षत्र और भरणी नक्षत्र की राशि। तो ये तीन राशि वाले अगर आपके जीवन में हैं, इन तीन राशि वालों से आपका जीवन अगर जुड़ा हुआ है, तो आपको इनसे सावधान रहना है। सावधान मतलब अब आपका बेटा इस राशि का, आपकी बेटी इस राशि की, आपकी पति, आपका पत्नी, तो आप कर क्या सकते हैं? इनको कहाँ ले जाकर के फेंक देंगे? किसी ने कमेंट भी किया था हमारे एक पुराने वीडियो पर कि अब मिल गया तो कहाँ ले जाके फेंक आए? हम के ना फेंकिए मत, जान लीजिए, क्योंकि आप फिर रोते हुए मेरे पास आते हैं ना, और मैं बोलता हूं कि भैया अब, अब क्या कर सकते हैं, हैं? अब किया क्या जा सकता है? तो स्वभाव जो है ना, ये बदलता नहीं है, बस जान लीजिए ये निष्ठुर लोग होते हैं। अच्छाइयां भी इनके अंदर बहुत है, हमने बताया भी है, ऐसा नहीं है, लेकिन इमोशन के मामले में आज हमने बता दिया। खास तौर पर जो ये लव बर्ड्स हैं हमारे, प्रेम प्रेमी प्रेमिकाएं हैं, पति पत्नी हैं, ये, ये लोग बहुत मतलब ये फीलिंग वाले रिश्ते होते हैं ना, जो रिश्ते फीलिंग वाले होते हैं, जहाँ पर एक्सपेक्टेशंस मैटर करता है, वहाँ पर दर्द आ जाता है। अब कोई पूरे दिन इंतजार करे किसी के फोन मैसेज का और वो ना आए तो दर्द तो होता है, भले सामने वाला कहे ना कहे, दर्द तो होता है। भले सामने वाला महसूस करे ना करे, दर्द तो होता है।
तो बताना उद्देश्य और कर्तव्य इसीलिए है कि आप इस दर्द से बाहर निकलें, मस्त रहिए, नाचिए, गाइए, खेलिए, कूदिए, हंसते रहिए और मिलिए हमारे साथ गुवाहाटी में बारह तेरह को और उसके बाद लखनऊ, पटना, सिलीगुड़ी, कलकत्ता, रांची, सतना आ रहे हैं। मिलने का समय ले लीजिएगा nine nine one zero two nine one eight five zero पर व्हाट्सएप करके। नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल।
धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।